दोस्तो न्यूक्लियर बॉम को जब भी फ्लेंट से गिराया जाता है तो बॉम में क्यूं पैरासूर लगाया जाता है बताएंगे दोस्तो इससे पादे जान को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजे तरजल दोस्तो जब भी बॉम को गिराया जाते है उतो नीचे आते ही बाश्ट हो जाता है और एक न्यूक्लियर बॉम से बहुत दूर तक इफेक्ट पर सकता है जिससे प्लेन जो होता है ओभी डेमेज हो सकता है इसलिए उसमें पैरासुर लगाया जाता है ताकि ओधीरे धीरे उत्रे और प्लेन को वहां से भागने का टाइम मिले और एक कारण है कि बॉम को अगर साही उचाई पर भटाया जाए तो दूर से दूर तक एरिया को कभर कर सकता है